Hello everyone, welcome to Wave Property. So guys, आज मैं हूँ lonavala में हिल्टन रोड मोरवे पे। ये मोरवे एरिया है। हिल्टन रोड आपको फ्रंट के साइड में दिख जाएगा। ये 4bhk property है जिसका आस्किंग प्राइस है तीन करोड़ पचास लाख रुपए। इसका टोटल प्लॉट एरिया है 33,000 स्क्वायर फीट का, जिसका गुंटे में अगर हम काउंट करते हैं 28-29 गुंटा ये प्लॉट है पूरा। सो आप यहाँ पे देखेंगे 4 बेडरूम ऐड किया हुआ है, स्विमिंग पूल ऐड किया हुआ है, इसके डाउन स्टेज में भी एक बेडरूम है। सो ग्रीन स्पेशियस आपको यहाँ पे 4bhk bungalows मिलता है। देन आपको ये खूबसूरत सा ग्रीन व्यू भी मिल जाएगा, लश ग्रीन व्यू। आइए एवरीवन, ये पूरा बंगलोज में आपको टूर कराते स्टार्ट करता हूँ। Let's begin. So video की स्टार्टिंग हम आउटडोर से स्टार्ट करते हैं। देन यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका प्राइवेट एंट्री है। तो ये सेम ओनर ने ये इनका टोटल 25-30 एकड़ का पूरा लैंड पार्सल है, तो उन्होंने वहाँ पे एक ऊपर के साइड में भी एक लग्जूरियस bungalow बनाया है जो खुद रेंटेड करते हैं वो। तो ये वाला bungalow बनाया जो उनको सेल करना है। तो यहाँ पे आपको ये प्राइवेट एंट्री है और ये इंडिविजुअल bungalow आपको मिलेगा। यहाँ पे भी एक्स्ट्रा स्पेस है, अगर आप यहाँ पे गेट टुगेदर करेंगे तो यहाँ पे भी आप कार पार्किंग ऐड कर सकते हैं। वैसे ये आपका प्राइवेट नहीं है। तो यहाँ पे आपको एक वाइड एंट्रेंस मिल जाएगी और इस तरीके से यहाँ पे भी वर्क किया हुआ है। ये पूरा इस तरीके से बाउंड्री बनी हुई है हर जगह पे, आप देखेंगे तो पूरा गेटेड किया हुआ है। वहाँ पे आपको केयर टेकर के लिए एक रूम भी बनाया है इन्होंने। और ये खूबसूरत सा हमारा 4bhk bungalow, एक 5bhk bungalow है वैसे तो, एक डाउन स्टेयर में भी एक, अ, रूम है, वो मैं आप, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अब जैसे आगे मूव करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी एम्पल ऑफ कार पार्किंग्स मिल जाती है। ईजिली आप यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 7 टू 8 कार पार्क्स ईजिली यहाँ पे आप कर सकते हैं। प्लांटेशंस यहाँ पे ऐड किए हुए, अभी उतने ग्रो नहीं किए, जब ग्रो करेंगे तो इसका मज़ा भी कुछ और आएगा। यहाँ पे भी आप देखेंगे काफ़ी खूबसूरत प्लांट्स ऐड किए हुए। कमेंट्स में बताइए ये कौन सा प्लांट्स है, काफ़ी खूबसूरत है वैसे। रेगुलर बेसिस पे आप इसको अगर अच्छे से वाटर सप्लाई करते हैं तो ये इजीली ग्रो हो जाएंगे। वेरी नाइस यार, अमेजिंग व्यू है गाइस, रियली अमेजिंग व्यू है ये। तो ये आपका bungalow है, ऊपर टेरेस भी है, टेरेस भी हम दिखाएंगे आपको। काफ़ी एक स्पेशियस साइज का आपको टेरेस भी मिलता है। bungalow के आउटसाइड से हमने स्टार्ट किया है। ये एंट्री जो आप देख रहे हैं ये किचन से आती है।
उसके लिए भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन मिल जाएगा। सो इवनिंग के टाइम में आप यहाँ पे काफ़ी अच्छे से व्यू इंजॉय करेंगे। रियली ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है गाइस। मैंगो का भी ट्री यहाँ पे ऐड किया हुआ है, इलाइट पावर यहाँ पे दिया हुआ है। ये आपका जनरेटर है, अगर पावर कंट्रोल नहीं होता है या लाइट नहीं होती है तो ये जनरेटर आपका काम करेगा प्रॉपरली। 24/7 आपको वाटर सप्लाई और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड होगी। तो यहाँ पे सब कुछ अच्छे से ब्रांडेड फिटिंग्स के साथ में ऐड किया हुआ है। और ये है आपका खूबसूरत सा लॉन एरिया, जहाँ पे आप गेट टुगेदर भी कर सकते हैं, पार्टीज़ कर सकते हैं। तो ये आपको परचेज करना है, आपको रेंट पे नहीं मिलेगा। इसका ऑल इन प्राइस है तीन करोड़ पचास लाख रुपए, स्लाइटली नेगोशिएट करेंगे। इसका टोटल प्लॉट एरिया है 33,000 स्क्वायर फीट का ये पूरा प्लॉट एरिया है, जिसमें स्विमिंग पूल, गार्डन और ये लॉन एरिया, देन वहाँ पे क्रिकेट टर्फ भी बना हुआ है। तो काफ़ी बिग स्पेशियस ये, अ, स्पेस है ये bungalow का। आइए आगे जाके भी हम टूर करेंगे। सो यहाँ पे आपको ग्रीन ट्रीज ऐड करनी होगी, तो ये काफ़ी ग्रो हो गए। ओ माय गॉड यार, क्या अमेजिंग व्यू है। अभी मानसून स्टार्ट नहीं हुआ है, मैं विजिट किया हूँ फोर्टीन जून को, फोर्टीन या फिफ्टीन है यार शायद। तो हमने विजिट किया, आप देखेंगे तो कितना ग्रीन व्यू आपको मिलेगा। अगर आप जुलाई तक आते हैं तो ओ माय गॉड, यहाँ पे फाउंटेन स्टार्ट हो जाएंगे। इतना अच्छा अमेजिंग आपको यहाँ से व्यू मिलेगा। आपको इसको ग्रो करना पड़ेगा, बहुत ज़रूरी है इसको ग्रो कराना। तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छे ट्रीज मिलते हैं। बारिश स्टार्ट हो गई है हल्की हल्की, आप देखेंगे। यहाँ पे ये स्टेयर्स है, ऊपर से bungalow के साइड से ये स्टेयर्स आती है। देन जो मैं आपको फिफ्थ बेडरूम बता रहा हूँ, ओनर ने मेंशन भी नहीं है, नहीं किया ये बेडरूम को, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप बनाना चाहो तो इसको भी बेडरूम्स बना सकते हैं। सो इसको भी आप बेडरूम्स बना सकते हैं अगर चाहो तो। वैसे इसको यूटिलिटी एरिया एक्स्ट्रा स्पेस के लिए मेंशन किया हुआ है। इसमें भी आपको वॉशरूम्स भी मिलता है। वॉशरूम्स आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करके बना सकते हैं। आपका स्टाफ है, ड्राइवर है, उनको स्टे करने के लिए भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सो ये व्यू आपको मिल जाएगा यहाँ से, एकदम खूबसूरत सा व्यू आपको मिलेगा। सो एवरीवन, यहाँ पे आपको एक क्रिकेट टर्फ और वहाँ पे भी काफ़ी स्पेस मिलता है जहाँ पे आप ग्रीनरी ऐड कर सकते हैं, अपनी गार्डनिंग कर सकते हैं। कोई भी क्वेरीज है आप मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं आपको ये four B H K, four bedroom, four attach washrooms, living room सब कुछ हम कवर करेंगे। सो आइए मैं आपको एक तरफ से सारे बेडरूम्स और हमारे होम टूर कराता हूँ। Welcome to home everyone. So अभी मैं आपको शुरू कराऊंगा ये 4bhk bungalow का एक spacious living and dining area, जहाँ पे काफ़ी खूबसूरत तरीके से यहाँ पे बिग स्पेशियस लिविंग एरिया में आपको यहाँ पे काउच ऐड किया हुआ है। ये आपको जो कंडीशन में दिख रहा है as it is same condition में हमें सेल करना है। सो यहाँ पे आपको कैरम भी ऐड किया है इन्होंने, काफ़ी अच्छे से आप इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे आगे मूव करेंगे तो आप यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे आपको वुडन की काफ़ी खूबसूरत तरीके से डाइनिंग ऐड किए हुए 8 सीटर की।
सो ऑलमोस्ट आपको डन ये bungalow मिलता है। अगर आप इसको कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी नीड होती है वैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। फ्रंट साइड में आप देखेंगे काफ़ी खूबसूरत व्यू है। यहाँ पे डाइनिंग है, काउच एरिया है, सेंट्रल टेबल ऐड किया हुआ है, टीवी का पैनल, टीवी आपको वहाँ पे ऐड, एलईडी ऐड करके मिलती है। वुडन का काफ़ी अच्छे से काम किया हुआ है। अप स्टेयर्स के लिए ऊपर आपको स्टेयर्स मिलते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे अभी किचन एरिया। तो इस तरीके से एल प्लेटफॉर्म में आपको यहाँ पे किचन ये बना के दे रहे हैं, ऑलरेडी जैसा दिख रहा है वैसा देंगे। इस तरीके से सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ में यहाँ पे कैबिनेट्स भी रेडी किया हुआ है। यहाँ पे आपका सिंक एरिया, फिटिंग्स काफ़ी अच्छी है आरओ की। यहाँ पे आपको इस तरीके से सारे इक्विपमेंट मिल जाते हैं, मशीन्स मिल जाते हैं। और ये आपका फ्रिज, राइट, एक परफेक्ट साइज में आपको यहाँ पे किचन एरिया आ जाता है। सो एवरीवन, अभी हम टूर करेंगे यहाँ की सबसे ब्यूटीफुल, सबसे खूबसूरत और जो सबको पसंद आता है यहाँ का व्यू। अमेजिंग है गाइस, ये व्यू काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आप एक बार बाहर से देखेंगे तो आपको आइडिया आएगा कि क्या व्यू आपको यहाँ से मिल रहा है। एकदम पीसफुल काम व्यू है एकदम। सो आप यहाँ पे देखेंगे आपको बर्ड्स का चहल पहल देखने को मिलेगा, स्विमिंग पूल की हाइट भी काफ़ी अच्छी है और ये पूरा लश ग्रीन व्यू आपको मिलता है यहाँ पे। माइंड एकदम रिलैक्स हो जाएगा। सो ये ऐसी प्रॉपर्टी है। इसका टोटल प्लॉट एरिया है थर्टी थाउजेंड स्क्वायर फीट का। इसका आस्किंग प्राइस कोट किया हुआ है ओनर ने तीन करोड़ पचास लाख रुपए, जो हम स्लाइटली नेगोशिएट करते हैं। अगर आप इसका कंस्ट्रक्शन एरिया देखते हैं तो ये three thousand two hundred square feet का कंस्ट्रक्शन एरिया है। तो यहाँ से आपको ये स्विमिंग पूल, बाहर का एरिया मिलता है जहाँ पे आप काफ़ी अच्छा गेट टुगेदर कर सकते हैं, बच्चों के साथ में चिल एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे आप गेट टुगेदर भी अच्छे से हो जाएगा। सो आप सामने के साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी, वो हमने तो टूर कर ही लिया, आपका स्टेयर्स मिल जाते हैं, डाउन साइड में एक बेडरूम्स भी है। सो ये काफ़ी खूबसूरत आप ग्रीनरी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, वो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करेंगे। पॉइंट सेवेंटी फाइव एकड़ का ये पूरा प्लॉट एरिया है, लगभग जैसे मैंने आपको बताया थर्टी थाउजेंड स्क्वायर फीट का ये पूरा प्लॉट एरिया है। आइए अभी हम बेडरूम्स टूर करते हैं। अभी हम देखेंगे बेडरूम नंबर वन, जो फर्स्ट यहाँ पे आपको लिविंग एरिया से कनेक्टेड मिलता है, जहाँ से आपको व्यू भी काफ़ी अच्छा मिलेगा। यहाँ से भी आप व्यू एंजॉय करेंगे स्विमिंग पूल का, वही सेम लश ग्रीन व्यू आपको यहाँ से मिलता है। बेडरूम में आपको क्या ऐड किया हुआ है, ये जैसा दिख रहा है एज इट इज़ आपको मिलेगा। फैन ऐड है, एसी ऐड है, लैम्प्स ऐड है। सो यहाँ पे आपको पेंटिंग का काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है। बेड में आपको काफ़ी अच्छे से यहाँ पे सब कुछ ऐड किया हुआ है, वुडन का काम किया हुआ है, अलार्म वहाँ पे लगा हुआ है। सो एवरीवन, इसका वॉशरूम्स भी आप एक बार टूर करेंगे तो आपको पता चलेगा। सो ये वॉशरूम्स में आप देखेंगे इस तरीके से एक स्पेशियस साइज मिलता है, जहाँ से आपको काफ़ी अच्छा व्यू भी मिलेगा। सो ये साइज़ काफ़ी स्पेशियस है रियली, आप देखेंगे तो काफ़ी बिग साइज़ का आपको ये।
जहाँ पे आपका इस तरीके से वॉकिंग वार्डरोब भी आप ऐड कर सकते हैं। आइए अपन नेक्स्ट बेडरूम की तरफ चलते हैं। तो ये आपने फर्स्ट बेडरूम देखा जहाँ से आपको इस तरीके से व्यू एंजॉय करने मिलेगा। अभी हम एक बार स्ट्रक्चर में आपको समझाता हूँ। Bedroom number one, bedroom number two, bedroom number three, bedroom number four. वहाँ पे दोनों में आपको बालकनी मिलेगी। डाउन स्टेज में एक बेडरूम है, उसको ऐड नहीं किया हुआ है, आप एक्स्ट्रा स्पेस के लिए उसको ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे बैक स्पेस में भी कुछ यूटिलिटी एरिया है, आप कुछ का आपका रफली सामान है तो वहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। बेडरूम नंबर टू अभी हम देखेंगे। सेम वही फिटिंग्स आपको यहाँ पे भी मिलती है। सो यहाँ से भी आपको वही सेम व्यू मिलता है। काफ़ी खूबसूरत व्यू है स्विमिंग पूल का और बाहर आपको लश ग्रीन व्यू मिलता है। सो यहाँ पे भी बेड ऐड किए हुए, दो लैम्प्स है, फैन है, सारी प्लगिंग्स आप जितना देख रहे हैं ना, ये सारी प्लगिंग्स आपको बना के दे रहे हैं और आपको एसी भी फिटेड मिलती है यहाँ पे। ये स्पेशियस साइज़ का बेडरूम है। देन इसका अटैच वॉशरूम यहाँ पे आपको दिख जाएगा। सो अटैच वॉशरूम आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वॉकिंग वार्डरोब भी ऐड किया हुआ है और सेम बिग स्पेशियस साइज़ का आपका वॉशरूम है, रियली जो काफ़ी स्पेशियस साइज़ में आपको मिलता है। सो वार्डरोब में भी आप स्पेस देखें तो काफ़ी इनफ साइज़ का आपको स्पेस मिल जाता है यहाँ पे भी, राइट। तो जैसा आपको कस्टमाइज़ भी करना हो तो कर सकते हैं, वैसे नीड है नहीं। काफ़ी अच्छे इन्होंने ब्रांडेड फिटिंग्स ऐड की हुई है यहाँ पे, राइट। अभी मूव करते हैं थर्ड बेडरूम की तरफ गाइस। अभी हम जाते हैं अपस्टेयर्स, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो काफ़ी वाइड आपको यहाँ पे स्टेयर्स क्रिएट किया हुआ है। सनलाइट के लिए यहाँ पे भी कुछ यहाँ पे ऐड किया हुआ है, आप अपने प्लांट्स ऐड कर सकते हैं। स्टेयर्स की विड्थ काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे आप देखेंगे एक स्पेशियस साइज़ आपको यहाँ पे भी मिलता है। सो यहाँ पे भी आपके बच्चे इंजॉय कर सकते हैं क्रिकेट को। वैसे क्रिकेट टर्फ काफ़ी बड़ा है यहाँ का। ये आपको टफन लगा के दे रहे हैं सेफ्टी का फीचर से। यहाँ पे भी आपको टफन लगा के मिलता है। थर्ड बेडरूम की तरफ मूव करते हैं, यहाँ से भी आपको एक व्यू मिलता है, जैसे आप यहाँ पे भी देखेंगे। तो ये हमारा third bedroom, again same fittings आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इस तरीके से आपको फिटिंग्स मिल जाएगी। एसी सभी बेडरूम्स में ऐड किया हुआ है। यहाँ पे आप एक बिग साइज़ का आपको बेड भी लगा के दे रहे हैं। तो इसका भी साइज़ काफ़ी अच्छा स्पेशियस साइज़ मिलता है। इसका वॉशरूम भी आप देख सकते हैं, अटैच वॉशरूम, वॉकिंग वार्डरोब्स भी यहाँ पे ऐड किया हुआ है। वॉशरूम का साइज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा इनका स्पेशियस लगा है और इसमें वॉकिंग वार्डरोब भी ऐड किया हुआ है। सारे प्लगिंग्स भी आपको बना के दे रहे हैं। एक स्पेशलिटी है थर्ड बेडरूम की, वो है यहाँ का व्यू। सो गाइस आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे बालकनी भी प्रोवाइड की जा रही है, जहाँ से आप ओ माय गॉड ये वाला व्यू एंजॉय करेंगे। सो गाइज ये रियली काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, चिल व्यू एंजॉय करेंगे आप। वहाँ पे टर्फ भी है क्रिकेट के लिए, फुटबॉल के लिए, वहाँ पे आप इंजॉय करेंगे। यहाँ पे अगर आपको प्लांटेशन करना है तो ग्रीन स्पेस काफ़ी है, वहाँ पे ऑलरेडी किया हुआ है, वैसे काफ़ी सारे प्लांट्स लगे हैं, सो वो ग्रो करने में और टाइम लगेगा। तो आपके पास भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। अगर आपको बाउंड्री देखना है तो वो जो लैम्प्स दिख रहे हैं वहाँ तक की पूरी एक ह्यूज आपको एक लैंड पार्सल मिलता है यहाँ से।
सो, काफ़ी खूबसूरत आपको व्यू यहाँ से मिलेगा। देन सामने के साइड में आप देखेंगे फाउंटेन्स भी यहाँ पे क्रिएट होते हैं। अभी स्टार्ट नहीं हुआ वैसे बरसात। सो ये एरिया का लोकेशन भी मैं आपको गाइड कर देता हूँ। ये हिल्टन रोड है, आप मेन रोड लेंगे तो हिल्टन रोड जाता है। ये एरिया वैसे मोरवे के नाम से फेमस है। तो यहाँ से आपको इस तरीके से व्यू मिलता है। हमने टूर किया है थर्ड बेडरूम, अब हम आपको टूर कराएंगे फोर्थ बेडरूम जो वो वाले साइड में है। आइए आगे मूव करते हैं। सो यहाँ पे आप खूबसूरत सा एक शैंडलियर को एंजॉय करेंगे। व्यू भी आपको यहाँ से अच्छा मिलता है। देन अभी हम इंटर करेंगे हमारे फोर्थ बेडरूम की तरफ। फिटिंग्स सेम प्रोवाइड किया जा रहा है, जैसे आपको फिटिंग्स है। वॉशरूम आपने देख ही लिया, एक स्पेशियस साइज है, वॉकिंग वार्डरोब दे रहा है, सभी में सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है। देन टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं आपको व्यू दिखाता हूँ यहाँ से भी। मेन स्पेशलिटी तो इसका व्यू है। अभी बारिश स्टार्ट नहीं हुई है, हम यहाँ पे विजिट किए फोर्टीन जून को। अभी जस्ट बारिश हल्की हल्की चल रही है, कोई मानसून का एक ज़्यादा बारिश नहीं है, फाउंटेन स्टार्ट नहीं हुए। सामने के साइड में जो आप ये माउंटेन देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा यहाँ से आपको व्यू मिलता है। Very nice, really amazing view है। टर्फ भी है, काफ़ी अच्छे से आप उसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो स्पेस आपके साइड में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। सो गाइस अभी हमने टूर किया ये हमारा 4bhk का bungalow जिसका आस्किंग प्राइस है तीन करोड़ पचास लाख रुपए ऑल इंक्लूसिव, और इसमें भी स्लाइटली निगोशिएट होगा। अगर आप इंटरेस्टेड है ये प्रॉपर्टी से तो आप मुझे अभी कॉल करें। आपका बजट अगर ये नहीं है, एक डेढ़ करोड़ का है, दो करोड़ का है, या आपको ये एरिया में प्लॉट चाहिए कहीं पे भी, सो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं lonavala में। प्रॉपर हमारी टीम है lonavala के लिए भी जो आपको गाइड करेगी। सो ये प्रॉपर्टी के लिए आप मुझे कॉन्टैक्ट करिए। अब भी ओनर को काफ़ी अर्जेंटली इसको बेचना है, सो ये हमने वीडियो क्रिएट इसीलिए किया हुआ है। सो ये प्रॉपर्टी आपको सेम जैसा दिख रहा है एज इट इज़ कंडीशन में मिलेगा। और अगर इसमें आप इन्वेस्ट करते हैं रफली अराउंड कुछ टेन लाख रुपीज़ का, तो ईजीली ये दो लाख रुपए मंथली पे निकल सकता है। इजीली कहीं पे भी कोई भी आपका कोई भी ब्रोकर एजेंट यहाँ के वो ले सकते हैं। तो आप काफ़ी अच्छा रेंटल भी ले सकते हैं यहाँ से, और आपको यूटिलाइज़ करना है तो यूज़ भी कर सकते हैं। तो काफ़ी ब्यूटीफुल प्रॉपर्टी है। कोई भी क्वेरी से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं कोई नई वीडियोस में। Thanks for watching Wave Property.